कोई मुख्यमंत्री ऐसे जादू नहीं कर सकता देखिए साब इन्होंने जादू करकर राजस्तान में बिजली घूल कर दी पूरे देश बर में बीजली बोधी जिन्हें गर-गर पहुचाई यहां सबसे ज्यादा कटोती राजस्तान में होती है स्वास्त की सुविदाएं जो वसुंद्र राजे सरकार में बहुत आगे बड़ी थी इसको घूम करने का काम यह असोग्यहलोज सरकार नहीं किया है रोजगारी भी घूम कर दी कानून और व्योस्ता भी घूम कर दिया अब इतनी सारी चीजे तो कोई जादूगर ही घूम कर सकता है और कोई नहीं कर सकता है भाईों और बैनों चाहे बिजली देनी हो स्वास्त सुरक्सा ठीक करनी हो या कानून और व्योस्ता की स्थीति ठीक करनी हो यह काम केवल और केवल कमल फूर की सरकार कर सकती है भाजपा सरकार कर सकती है और मित्रो एक वर्ल्ड रेकोर्ड कॉंग्रेस सरकार ने बनाए पेपर लीक करने का रेकोर्ड हर साल तीन पेपर लीक हुए प्रदेश में पब्लीक सर्विस कमिशन का हर पेपर लीक होता है चार साल में 14 से ज्यादा पेपर लीक हुए लाखों युवाओं के भविश्य पर प्रस्ण चिन्ह लगाने का काम किया है Constable भरती का पेपर लीक High Court LDC की भरती का पेपर लीक SI भरती का पेपर लीक चिकित साधिकारियों का पेपर लीक CHO का पेपर लीक लाइबरियन भरती का पेपर लीक जेएन सिविल डिगरी का पेपर लीक वन रक्सक भरती का पेपर लीक बिजली विभाग के तकनिकन की हैलपर का पेपर लीक और वितियस रानी के सिख्सक की भरती का पेपर भी लीक किया और गैलोज साब कुछ नहीं बोलते हैं, गैलोज जी एक पेपर के लिए एक युवा धाई तिन साल कठोर मेहनत करता है, कई लोग ट्विशन की फी भी देते हैं, और आप पेपर लिग करकर कॉंग्रेस पार्टी के चट्टे बट्टे को रोजगारी देते हो, सर मानी चाहे गैलोज जी आपको सर मानी, मैं आपको बताना चाहता हूं, आप कमल फूल की सरकार लगा दीजिये, आने वाले दिनों में हम ऐसी व्यवस्था करेंगे, कि राजस्थान में एक भी पेपर लिग नहीं होगा, ऐसी व्यवस्था भारतिय जन्ता पार्टी करेंगे, मित्रोय तुरुष्ट्री करण की राजनिती, गैलोज जी ने सारी सिमाय लांग दी है, 19 में टॉंक में हिस्था हुई, 20 में डिंगरपुर में, 21 में बारा में, 21 में जालावाड में, 22 में करोली में, 22 में जोदपुर में, चाबडा, बिलवाडा, करोली, जोदपुर, चितोडगर, नोहर, मेवाच, मालपुरा और जैपुर, इस सभी जगे, कोमी दंगे हुए है, और उदैपुर में, दिंद हाडे, कनया लाल तेली का सर काट कर, इन लोगों ने हत्या कर दी, मैं पूछना चाहता हूँ, गेलो जी आप क्या कर रहे हो, कनया लाल तेली का सर काट दी गा, आपने क्या किया, राम नवमी और महाविर जैन्ती पर प्रतिबन लगा दिया, अब सर काटने वाले को तो यह कुछ नहीं करते, महाविर रेली, महाविर जैन्ती और राम नवमी पर प्रतिबन लगा दिया, और दूसरी और कोटा में पिये फाई वाले धडलने से रेली निकाल रहे हैं, भगवान बला करे मोदी साब का, इन्होंने नेने करकर यह पिये फाई को बैन लगा कर जैल में डालने का काम, यह भारतिये जन्ता पार्टी की सरकार, करोली में डारा 144 लगाई, अलवर में 300 साल पुराना मंदीर बुल्लोजर से तोड़ा, जालावाड में कुष्णा वालमी की पिट पिट कर हत्या करी, भरतपूर में संत विजयदाजी को आत्मत्या करनी पड़ी, और सलासर में राम दर्बार को भी बुल्लोजर से घिराने का काम, यह असोग गहलोद की सरकार ने की है, मुझे बताओ नावावालो, डेमोक्रसी में सबका अधिकार है या नहीं है, है या नहीं है, यह तुरुष्ट्री करन की राद निदी चल सकती है क्या, जोर से बोलो चल सकती है, अरे उकाड कर फेरेक दो यह गहलोद सरकार को, जो इस तरह की तुरुष्ट्री करन की राद निदी करती है, और मुत्रो तुरुष्ट्री करन की तो सिमा होती, मुझे बताओ नावावालो, एक कस्वीर हमारा है या नहीं है, जोर से बोलांत तक है या नहीं है, धारा 370 हटनी चाहिए थी या नहीं हटनी चाहिए थी धारा 370 हटाने के लिए उनकी तो हिम्मत नहीं चली कलेजा चाहिए कलेजा उनमें कलेजा नहीं था आपने दूसरी बार 25 की 25 सीटे दी मोदी जी 19 में प्रदान मंत्री बने पांच अगस्त 2019 को मोदी जी ने धारा 370 समाप्त कर दी और उस वक ये राहूल बाबा कहे को हस्ते हो भाईया ये राहूल बाबा खड़े होकर पार्लामेंट में कहते थे दारा 370 मत अटाओ खून की नद्या बह जाएगी अरे राहूल बाबा खून की नद्या छोड़ो ये नरेंद्र मोदी का शासन है किसी की कंकर चलाने की हिम्मत नहीं है मोदी जी ने डारा 370 को समाप करकर हमेशा के लिए हमारे कस्मीर को भारत के साथ जोडने का काम कर दिया मित्रों आज मैं राजस्तान की जनता को कहने आया हूं अगर फीर से कॉंग्रेस की सरकार आती है तो पीएफाई जैसे संगठनों से कॉंग्रेस को कोई बचा नहीं सकता कोई बचा नहीं सकता भाई और बेनों कि जो जाट बेल्ट में मैं आया हूं सेना को सबसे ज़्यादा जवान देने वाला ये प्रदेश